हेलो किड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। मैं हूं निशु। आज हम लोग जानेंगे अनेकार्थक शब्द या अनेकार्थी शब्द, इसके परिभाषा और उदाहरण। तो चलो फिर शुरू करते हैं। अनेकार्थक शब्द किसे कहते हैं? जो शब्द एक से अधिक अर्थों का बोध कराते हैं उसे अनेकार्थी या अनेकार्थक शब्द कहते हैं, या जिस शब्द के एक से अधिक अर्थ होता हो उसे हम अनेकार्थी शब्द कहते हैं। जैसे अमृत, अमृत का एक अर्थ होता है दूध और दूसरा जल। आइए आगे हम जानते हैं कुछ अनेकार्थक शब्द, जैसे कि जग। जग का अर्थ हो गया संसार और दूसरा हो गया जगाना। कनक, कनक का अर्थ हो गया सोना और दूसरा अर्थ हुआ पर्दा। सारंग, सारंग का अर्थ हुआ मोर, सिंह और हिरन। घन का अर्थ हुआ बादल, हथौड़ा। पतंग का अर्थ हुआ सूरज और दूसरा अर्थ पक्षी। हार का अर्थ हुआ पराजित और दूसरा अर्थ माला। उत्तर का अर्थ हुआ जवाब और दूसरा दिशा। फल का अर्थ हुआ परिणाम और दूसरा अर्थ खाने वाला फल। अंबर का अर्थ हुआ वस्त्र और दूसरा अर्थ आकाश। कर का अर्थ हुआ हाथ और दूसरा अर्थ टैक्स। तीर का अर्थ हुआ किनारा और दूसरा अर्थ बाण। नाग का अर्थ हुआ पर्वत और दूसरा अर्थ हाथी। लाल का अर्थ हुआ एक रंग और दूसरा अर्थ पुत्र। सोना का अर्थ होता है निद्रा और दूसरा अर्थ द्रव्य। इसी तरह से एक शब्द के बहुत सारे अर्थ होते हैं, उसे हम अनेकार्थक शब्द कहते हैं। तो आज हम लोग जाने अनेकार्थक शब्द। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल रही हो, तो इसे लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बच्चों खूब पढ़ो, खूब बढ़ो। Thanks for watching.